हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel Indian exam maker पर। तो दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं एसएससी जीडी के लिए जीके जीएस के ऐसे अति महत्वपूर्ण प्रश्न का प्रैक्टिस सेट वन, जो आपके एसएससी जीडी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। इसलिए दोस्तों एक एक क्वेश्चन को बहुत ही ध्यान से पढ़ते जाना। और दोस्तों अगर आपको इनकी प्रैक्टिस करने के लिए पीडीएफ चाहिए तो दोस्तों कमेंट करना, मैं आपको इस पीडीएफ को जरूर शेयर करूँगा। तो दोस्तों उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक लाइक कर दो और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दो, जिससे कि अगली वीडियो क्लास की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। क्वेश्चन नंबर वन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए अठारह सौ पचासी ईस्वी, अठारह सौ पचानवे ईस्वी, अठारह सौ पैंसठ ईस्वी या फिर ऑप्शन डी अठारह सौ नब्बे ईस्वी। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए अठारह सौ पचासी ईस्वी में। दोस्तों अठारह सौ पचासी ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन दूसरा, निम्नलिखित युगों में से सिंध सभ्यता किस युग में पड़ती है? तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? ऐतिहासिक काल, प्रागैतिहासिक काल, ऑप्शन सी उत्तर ऐतिहासिक काल या फिर ऑप्शन डी आद्य ऐतिहासिक काल। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी आद्य ऐतिहासिक काल। क्वेश्चन नंबर तीसरा, निम्नलिखित में से कौन सा आश्रम इंद्रियों पर संयम रखने और बौद्धिक विकास करने की शिक्षा देता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? ब्रह्मचर्य आश्रम, गृहस्थाश्रम, वानप्रस्थाश्रम या फिर ऑप्शन डी संन्यास आश्रम। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए ब्रह्मचर्य आश्रम। क्वेश्चन नंबर चौथा, भारतीय संविधान में मूल अधिकारों का वर्णन किस भाग में किया गया है? तो दोस्तों इसका सही आंसर बताइए क्या होगा? भाग दो, भाग तीन, भाग चार या फिर भाग सात। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी भाग तीन में। दोस्तों भारतीय संविधान में मूल अधिकारों का वर्णन भाग तीन में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पांचवा, संसार का सबसे बड़ा फूल कौन सा है? तो दोस्तों बताइएगा संसार का सबसे बड़ा फूल कौन सा है? Option A Kamal, option B rafflesia, cactus या फिर ऑप्शन डी रजनीगंधा। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी रेफ्लेसिया। दोस्तों संसार का सबसे बड़ा फूल रेफ्लेसिया है। क्वेश्चन नंबर छः, दिल्ली के किस सुल्तान को उसकी उदारता के कारण लाख बख्श पुकारा जाता था? तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, गयासुद्दीन तुगलक या फिर अलाउद्दीन खिलजी। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए कुतुबुद्दीन ऐबक को। दोस्तों दिल्ली के कुतुबुद्दीन ऐबक सुल्तान को उसकी उदारता के कारण लाख बख्श पुकारा जाता था। क्वेश्चन नंबर सातवां, भारत में राष्ट्रीय आय का संकलन कौन करता है? योजना आयोग, वित्त आयोग, भारतीय सांख्यिकी संस्थान या फिर ऑप्शन डी केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। दोस्तों भारत में राष्ट्रीय आय का संकलन केंद्रीय सांख्यिकी संगठन करता है। क्वेश्चन नंबर आठ, चमगादड़ निम्नलिखित किस कारण से अंधेरे में उड़ सकते हैं? तो बताइएगा किस कारण से अंधेरे में उड़ सकते हैं। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी वे पराश्रव्य ध्वनि तरंगें उत्पन्न करते हैं। दोस्तों इसी वजह से चमगादड़ अंधेरे में उड़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नौवां, किस देश में कुल क्षेत्रफल का सर्वाधिक प्रतिशत वनाच्छादित है? तो दोस्तों इसका सही आंसर बताइएगा किस देश में? गुयान, जापान, इंडोनेशिया या फिर सूरीनाम। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी सूरीनाम। दोस्तों सूरीनाम देश में कुल क्षेत्रफल का सर्वाधिक प्रतिशत वनाच्छादित है। क्वेश्चन नंबर दसवां, भारत के संविधान का ढांचा तैयार करने के लिए संघीय व्यवस्था की योजना किस देश से ली गई थी? किससे ली गई थी? यूएसए से, यूके से, कनाडा से या फिर स्विट्जरलैंड से? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी स्विट्जरलैंड से ली गई थी। दोस्तों भारत के संविधान का ढांचा तैयार करने के लिए संघीय व्यवस्था की योजना स्विट्जरलैंड देश से ली गई थी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, गैस के गुब्बारों में हाइड्रोजन गैस की जगह हीलियम गैस का प्रयोग किया जाता है क्योंकि यह कैसी होती है? हाइड्रोजन से हल्की होती है या फिर हाइड्रोजन से अधिक प्रचुरता में पाई जाती है या फिर अद्राहा है या फिर अधिक स्थायी है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, ये अधिक स्थायी है। क्वेश्चन नंबर बारह है, फूलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए प्रयुक्त गैस है कौन सी है? एसिटिलीन, मीथेन, एथेन या फिर ब्यूटेन। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए एसिटिलीन। दोस्तों फूलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए एसिटिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर तेरहवा, तीन बीघा कॉरिडोर जोड़ता है, किसे जोड़ता है? भारत और पाकिस्तान को, भारत और चीन को, बांग्लादेश और पाकिस्तान को या फिर बांग्लादेश और भारत को। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, बांग्लादेश और भारत को ये तीन बीघा कॉरिडोर जोड़ता है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, किस क्षेत्र से उत्कृष्ट कार्य को पुलित्जर पुरस्कार के लिए मान्यता दी जाती है? तो बताइएगा इसका सही आंसर क्या होगा? विज्ञान और प्रौद्योगिकी, साहित्य और पत्रकारिता, अंतर्राष्ट्रीय समझबूझ या फिर पर्यायवाची अध्ययन। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, साहित्य और पत्रकारिता। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, चित्तौड़ में विजय स्तंभ का निर्माण किसने किया था? तो बताइए किसने किया था? महाराणा प्रताप, राणा संग्राम सिंह, राणा कुंभा या फिर राणा रतन सिंह। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, राणा कुंभा। दोस्तों चित्तौड़ में विजय स्तंभ का निर्माण राणा कुंभा ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन सोलहवा, कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई है क्या है? तो दोस्तों इसका सही आंसर बताइए क्या है? रिकॉर्ड, फाइल, बिट या फिर बाइट। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, बिट। दोस्तों कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई बिट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन सत्रहवा, भारत की तटरेखा है तो बताइएगा कितनी है? पचपन सौ किलोमीटर, पैंसठ सौ किलोमीटर, पचहत्तर सौ किलोमीटर या फिर ऑप्शन डी चौरासी सौ किलोमीटर। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, पचहत्तर सौ किलोमीटर। दोस्तों भारत की जो तटरेखा है ये पचहत्तर सौ किलोमीटर है। क्वेश्चन नंबर अठारह, भारत की सबसे लंबी सुरंग जवाहर टनल किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों इसका सही आंसर बताइएगा किस राज्य में स्थित है? जम्मू और कश्मीर में, महाराष्ट्र में, कर्नाटक में या फिर ऑप्शन डी हिमाचल प्रदेश में। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए जम्मू और कश्मीर में। दोस्तों भारत की सबसे लंबी सुरंग जवाहर टनल जम्मू और कश्मीर राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन उन्नीस, चंद्र ग्रहण तब होता है जब क्या होता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर बताइएगा क्या होगा, चंद्र ग्रहण कब होता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, जब सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाता है। दोस्तों जब सूर्य और चंद्रमा के बीच में जब पृथ्वी आ जाएगा तो सूर्य का प्रकाश चंद्रमा तक नहीं पहुंच पाएगा, इसी वजह से चंद्र ग्रहण होता है। क्वेश्चन नंबर बीस, इंसुलिन की कमी के कारण होने वाला रोग है कौन सा है? Beri beri, diabetes, cancer, anaemia. तो दोस्तों इसका सही आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताओगे। दोस्तों देखते हैं इसका सही आंसर कितने लोग दे पाते हैं कि इंसुलिन की कमी के कारण होने वाला रोग है। दोस्तों जो लोग इस क्वेश्चन का सही आंसर बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में मैं उन लोगों का नाम ज़रूर बताऊंगा कि कितने लोगों ने इस क्वेश्चन का सही आंसर बताया था। और दोस्तों अगर आपको इनकी प्रैक्टिस करने के लिए पीडीएफ चाहिए तो दोस्तों ये पीडीएफ आपको Telegram group Indian exam maker पर मिल जाएगी, वहां से जाकर आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। और दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर देना, जिससे कि अगली वीडियो क्लास की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुँच सके।